Prakash Gyan sagar में आप लोगों का स्वागत है। आज हम लोग Sanskrit के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चनों को देखेंगे। सबसे पहला क्वेश्चन है, उपनिषदों के रचनाकार कौन है? तो उपनिषदों के रचनाकार है महर्षि वेद व्यास। महर्षि वेद व्यास ने ही उपनिषदों की रचना की थी। आगे चलते हैं, दूसरा क्वेश्चन है, दूसरा क्वेश्चन है कि मंगलम पाठ के रचनाकार कौन है? तो मंगलम पाठ के रचनाकार जो हैं, मंगलम पाठ के रचनाकार जो है वो है महर्षि वेद व्यास। महर्षि वेद व्यास यहाँ पे आप लोगों का सही आंसर हो जाएगा, महर्षि वेद व्यास, ऑप्शन सी। आगे, मंगलम पाठ में कितने मंत्र संकलित है? तो पहला पाठ है मंगलम, और मंगलम में कुल मिलाकर के पांच पाठ सम्मिलित हैं। कुल पांच पाठ क्या है? सम्मिलित हैं। आगे चलते हैं, आगे क्वेश्चन है, अणु में सबसे छोटा कौन है? तो अणुओं में सबसे छोटा जिसको कहा जाता है वो है आत्मा। अणुओं में सबसे छोटा क्या है? तो अणुओं में सबसे छोटा है आत्मा। आत्मा <clears throat> मनुष्य में सबसे छोटा अणु है। जिसकी जय होती है उसे क्या कहते हैं? उसको सत्य। आप लोगों ने सुना होगा कि सत्य की सदा क्या होती है? तो सत्य की सदा ही क्या होती है? जीत होती है। सत्य की सदा क्या होती है? तो सत्य की सदा जीत होती है। आगे चलते हैं, <clears throat> बहती नदी कहाँ मिलती है? बहती नदी कहाँ मिलती है? तो बहती नदियाँ अंत में जा कर के किससे मिल जाती है? तो अंत में जा कर के समुद्र से मिल जाती है। आगे, जंतु के हृदय रूपी गुफा में क्या स्थित है? तो जंतु के हृदय रूपी गुफाओं में स्थित है तत्व। क्या स्थित है? तत्व। आगे, ब्रह्मा को प्राप्त करने के विषय में बताया गया है, किसमें बताया गया है कि ब्रह्मा को प्राप्त कर आ, किया जा सकता है? तो यह बताया गया है मुंडकोपनिषद, और मुंडकोपनिषद से ही लिया गया था सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते। आगे चलते हैं, आगे है देवलोक का मार्ग किसके किससे प्राप्त होता है? तो देवलोक का जो मार्ग है उस सत्य से प्राप्त होता है। किससे प्राप्त होता है? सत्य से प्राप्त होता है देवलोक का मार्ग। आगे चलते हैं, सत्य से क्या प्राप्त होता है? तो सत्य से वही अभी आप लोगों ने को बताया गया है देवलोक। क्या प्राप्त होता है? तो सत्य से देवलोक की प्राप्ति होती है। आगे, मृत्यु को बस में कौन कर लेते हैं? तो मृत्यु को बस में कर लेते हैं विद्वान लोग। <clears throat> विद्वान लोग जो होते हैं उसको मृत्यु को भी क्या कर लेते हैं? अपने वश में कर लेते हैं। किसकी आ, किसकी जय होती है? एक ही क्वेश्चन बार बार है। तो सत्य की, सत्य की सदा क्या होती है? सत्य की हमेशा विजय होती है, अर्थात जय होती है। उपनिषद में किस महिमा का वर्णन किया गया है? तो उपनिषदों में परम पुरुष, परम पुरुष का क्या किया गया है? परम पुरुष का वर्णन किया गया है। और परम पुरुष किसे कहा गया है? तो परम पुरुष कहा गया है ब्रह्मा को।
आगे चलते हैं, उपनिषदों की संख्या कितनी होती है? तो उपनिषदों की संख्या होती है, <clears throat> उपनिषदों की संख्या 108 होती है। इसमें गलती दे दी है, 105 दे दिया है। उपनिषदों की संख्या 108 होती है। और पुराणों की संख्या आपसे पूछा जाए तो पुराणों की संख्या होती है 18, वेदांगों की संख्या 6 और वेद की संख्या 4 होती है। आ, ये बात भी आपको याद रखना है। वेद कौन कौन से हैं अगर आपसे पूछा जाए चार वेद कौन कौन से हैं, तो चारों वेदों में होता है, एक होता है ऋग्वेद, एक होता है यजुर्वेद, यजुर्वेद, एक होता है सामवेद, सामवेद और एक होता है अथर्ववेद, एक होता है अथर्ववेद। तो ये चार गो वेद के प्रकार हैं। आगे चलते हैं, आत्मा को गूढ़ रहस्य की किसमें व्याख्या की गई है? तो आत्मा के गूढ़ रहस्य के बारे में कठोपनिषद में बताया गया है। किसमें? कठोपनिषद में बताया गया है। और इसी में यम नचिकेता संवाद भी है। यम नचिकेता संवाद भी आपने पढ़ा होगा, नचिकेता कहानी दिया हुआ है आठवां क्लास में या सातवां क्लास में, उसी वो भी कठोपनिषद से ही मिलता है। और इसी में आत्मा को गूढ़ रहस्य जानने के लिए भी बताया गया है। परमात्मा की महिमा का वर्णन किसमें किया गया है? तो परमात्मा की महिमा का वर्णन किया गया है ईशावास्योपनिषद में। ईशावास्योपनिषद में बताया गया है परमात्मा की महिमा के बारे में, इसमें गुणगान किया गया है। <clears throat> ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोगों में क्या अंतर होता है? जो अंतर होता है वो किसमें बताया गया है? तो श्वेताश्वतर उपनिषद में। श्वेताश्वतर उपनिषद में, श्वेताश्वतर उपनिषद में ज्ञानी लोग और अज्ञानी लोगों के बीच अंतरों को बताया गया है कि क्या अंतर होता है, ज्ञानी, ज्ञानी क्या, क्या होते हैं और अज्ञानी क्या होते हैं। सत्य का मुख हमेशा किससे ढका होता है? तो स्वर्ण मुखेन जो हिरण पात्रे, अर्थात ये जो है सोना के, <clears throat> सोना से दबा होता है। कौन सा? सत्य का मुंह। आगे चलते हैं तो हिरण पात्रे आप लोग याद रखिएगा, इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा हिरण, हिरण्य पात्रे। <clears throat> आगे, सत्य का खजाना कहाँ है? सत्य का खजाना कहाँ है? अगर कोई आपसे पूछे सत्य का खजाना कहाँ है, तो सत्य का खजाना देवलोक में है। कहाँ है? देवलोक में है। सत्य का खजाना कहाँ है? सत्य का खजाना देवलोक में हो, देवलोक में है। और यहाँ पे आप लोग का मंगलम पाठ, मंगलम पाठ पूर्ण रूप से ऑब्जेक्टिव इसका समाप्त हुआ। जय हिंद, जय भारत।